जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग anand rathi कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानेंगे कि कंपनी ने अभी हाल ही में जो dividend देने की घोषणा की है वो कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा, तथा हमेशा की तरह हमारा वो प्रमुख सवाल कि जिस व्यक्ति के पास सभी इस कंपनी के शेयर नहीं है, क्या आज अगर वो कंपनी के शेयर खरीदता है तो उसको इस कंपनी का dividend मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसके अलावा बात करेंगे कंपनी ने हाल ही में अपने quarter 3 के रिजल्ट भी जारी किए हैं, उसमें क्या निकल कर आया है नया, हर एक चीज़ पर विस्तार से बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, कंपनी का पूरा नाम है anand rathi wealth limited. Company जो स्टैब्लिश हुई थी 2002 ईस्वी में एज म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर, और आज भी आप देखेंगे तो कंपनी म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन और फाइनेंशियल प्रोडक्ट के बिक्री का काम करती है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है पच्चीस सौ अंठानवे करोड़, ठीक ठाक है, और शेयर प्राइस है छः सौ अट्ठाईस रुपया। कल के दिन जब आप देखेंगे तो इसके शेयर प्राइस में थोड़ा सा डाउन आया था, क्योंकि इसके जो एंकर इन्वेस्टर हैं, आपको पता है कि anand rathi कंपनी को लिस्टेड हुआ Share Market में सिर्फ एक महीना हुआ है, तो एक माह बीतने के बाद इसके जो एंकर इन्वेस्टर हैं वो धीरे धीरे शेयर बेचकर निकल रहे हैं, तो कुछ दिन तक आपको ऐसे ही up down up down share price में दिखेगा। लेकिन आज के दिन शेयर प्राइस चढ़ा है, कल 626 था और आज 628 पर मार्केट खुला है। इस अभी तक कंपनी हाई लगा चुकी है छः सौ चौवन रुपये का। अब बात करते हैं dividend हिस्ट्री का। हम मैं अपने हर एक dividend के वीडियो में बताता हूँ कंपनी के आ, पिछली बार कंपनी ने कब कितना dividend दिया था, एक साल में कितनी बार dividend देती है। लेकिन anand rathi कंपनी के बारे में कोई dividend हिस्ट्री नहीं है, क्योंकि कंपनी अभी हाल ही में लिस्टेड हुई है और पहली बार ही dividend देने जा रही है, तो इसके पीछे का कोई dividend होगा ही नहीं, जाहिर सी बात है। लेकिन अब प्रेजेंट सिनेरियो की बात करते हैं, मतलब अभी जो कंपनी ने dividend देने की घोषणा की है उसमें नया क्या है। तो देखिए, बोर्ड मीटिंग हुआ कंपनी का 6 जनवरी 2022 को, इसी साल 6 जनवरी को बोर्ड मीटिंग हुआ और उसमें कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उन्होंने घोषणा की कि dividend 100% दिया जाएगा। अब ये जो 100% dividend होता है वो कभी भी शेयर प्राइस पर नहीं होता है, dividend प्रतिशत हमेशा कंपनी के फेस वैल्यू पर निकाला जाता है और anand rathi कंपनी का फेस वैल्यू है पाँच रुपया तथा dividend मिलेगा पाँच रुपया प्रति शेयर, एक शेयर पर पाँच रुपया dividend मिलेगा। तो जब आप पाँच रुपये के फेस वैल्यू पर पाँच रुपये का dividend कैलकुलेट करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आएगा। I hope आप समझ रहे होंगे। और रिकॉर्ड डेट रखा गया अठारह जनवरी 2022, मतलब अगर आपको इस कंपनी का dividend चाहिए तो आपका नाम कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में अठारह जनवरी के पहले तक आना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि रिकॉर्ड डेट से पहले एक होता है एक्स रिकॉर्ड डेट, वो जनरली रिकॉर्ड डेट से एक दिन पहले रखा जाता है, तो इसका एक्स रिकॉर्ड डेट है सत्रह जनवरी 2022। अब जिस व्यक्ति को इस कंपनी का dividend चाहिए वो, वो एक्स रिकॉर्ड डेट के दो दिन पहले इस कंपनी का शेयर बाई कर लेगा। लेकिन यहाँ एक कंडीशन है कि शेयर का सेटलमेंट होने में कम से कम दो दिन लगता है, जिसे टी प्लस टू डेज कहा जाता है। उसमें ध्यान देना है कि टी प्लस टू डेज में कोई संडे या सैटरडे नहीं आना चाहिए, उस दिन मार्केट बंद नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर वो टी प्लस थ्री डेज हो जाएगा या टी प्लस फोर डेज भी हो सकता है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। अब देखिए, बात करते हैं dividend बैंक अकाउंट में कब तक आएगा। dividend चार फरवरी तक जितने लोगों को dividend मिलेगा, लास्ट चार फरवरी रखा गया है, चार फरवरी के पहले तक सबका dividend उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। dividend सीधे बैंक के अकाउंट में आता है, ये एक अच्छी बात है। और कंपनी ने हाल ही में quarter 3 के रिजल्ट जारी किए हैं, उसके बारे में अगर बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट, जिसको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कहते हैं, टैक्स वैक्स देने के बाद जो प्रॉफिट बचता है वो तेरह करोड़ पहले था, बढ़कर बत्तीस करोड़ हो गया quarter 3 के रिजल्ट में।
इसके अलावा कंपनी का रेवेन्यू भी बढ़ा है। पहले रेवेन्यू अड़सठ करोड़ था और बढ़कर 105 करोड़ हो गया है। मतलब quarter 3 का रिजल्ट भी शानदार आया है, कंपनी के आंकड़े भी ठीक ठाक हैं। तो कंपनी के शेयर को अगर आप बाई करने के लिए सोच रहे हैं तो परफेक्ट टाइम है, बिना कुछ सोचे कंपनी का शेयर बाई कर सकते हैं, लेकिन अपने रिसर्च और एनालिसिस जरूर कीजिएगा। तो आई होप मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तथा अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर पूछिए, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।